क्या टोनी स्टार्क का EDITH हो सकता है? अब आपको पता होगा कि जो एवेंजर्स हैं उसमें आयरन मैन को ऑफिशियली डेड घोषित कर दिया गया है मूवीज़ में, या जो मूवी सीरीज़ है, लेकिन वो अपने पीछे पीटर पार्कर के लिए, अब मैं उन लोगों से बात कर रहा हूँ जो लोग थोड़े से फ़ैन हैं एवेंजर्स के, तो एक सन ग्लासेस, एक ग्लासेस छोड़कर गया है टोनी स्टार्क पीटर पार्कर के लिए, स्पाइडरमैन के लिए, जिसका नाम है EDITH. Even after death I am a hero, ऐसे कुछ है, ठीक है। तो भाई वो ग्लास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और उसमें ऑगमेंटेड ऑगमेंटेड रियलिटी है, और उस ग्लास के through killer drones, satellites, computer system, jet planes, मदद मंगाना, अलग अलग डेटाबेस में झांकना, किसी भी सिस्टम के अंदर घुस के डेटाबेस का पता करना, पुलिस रिकॉर्ड्स, क्रिमिनल रिकॉर्ड्स, ये सारी चीज़ें सिर्फ एक ग्लासेस में, मतलब चश्मे में। ये हो सकता है या नहीं? देखो भाई, मैंने ऐसी बहुत सारी वीडियो बनाई जहां पर मैं बड़े बड़े सुपर हीरोज के बारे में बताता हूं कि वो किस हद तक पॉसिबल है। बहुत सारे लोगों को ये पसंद नहीं आता कि सागर भाई ये टेक्नोलॉजी का हिस्सा नहीं है, आप क्या बात कर रहे हो। लेकिन भाई इससे नई संभावनाएं निकलती हैं, मजा आता है। तो मुझे ऊपर वोट करो कि क्या आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हो, नए नए सुपर हीरोज है, नई नई जो भी टेक्नोलॉजी आप टीवी में देखते हो वो किस हद तक रियल हो सकती है। अगर आप ऐसी और वीडियोस चाहते हो तो मैं लाइन लगा दूंगा ऐसी वीडियोस की, बट मुझे आपका साथ चाहिए और मैं ये जानना चाहता हूं कि आप इसे पसंद करते हैं कि नहीं, तो ऊपर आप वोट कर सकते हैं। फिलहाल हम बात करने वाले हैं EDITH के बारे में। तो क्या ऐसा हो सकता है? देखो भाई, टोनी स्टार्क का जो कैरेक्टर है जो दिखाया गया है, असल में ऐसा कोई इंसान इस दुनिया में है ही नहीं। आप यार किलर ड्रोन्स पोजेस कर रहे हो, उसको आप पब्लिक पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। सरकार, पुलिस, ये सब कोई चीज होती है, ये अलग मुद्दा है। हमारा मुद्दा सिर्फ साइंस और टेक्नोलॉजी का है, हम उसी एस्पेक्ट से उसे देखेंगे। तो हाँ, ये पॉसिबल है टेक्निकली। आप एक चश्मे से जिसके अंदर, अगेन जिसके अंदर कुछ इस तरीके से कंप्यूटर डाल दिया गया, अगर वो कंप्यूटर बेस्ड है, उसके अंदर प्रोसेसर है, चाहे वीक से वीक प्रोसेसर ही क्यों ना हो, लेकिन अगर वो क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस या किसी सर्वर से कम्युनिकेट कर सकता है तो ऐसा हो सकता है। अब मैं आपको बता दूं कि जो डिवाइस थोड़ा वीक भी होता है उससे भी आप बहुत पावरफुल काम करा सकते हो, जैसे किलर ड्रोन्स मंगवाना, सैटेलाइट से कम्युनिकेट करना या किसी डेटाबेस में घुस जाना। तो जो मेन कंप्यूटिंग जो चीज हो रही है वो वो ग्लास नहीं कर रहा है, ना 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 ना, ऐसा नहीं कर रहा है वो। आपने स्टेडिया का नाम सुना होगा, स्टेडिया का नाम सुना होगा, क्लाउड कंप्यूटिंग का नाम सुना होगा। तो जो क्लाइंट होता है वो एक ब्राउजर भी हो सकता है, एक वीक से वीक ब्राउजर भी हो सकता है, और उससे आप पूरी दुनिया के कंप्यूटर्स कंट्रोल कर सकते हैं, या बड़े से बड़े सर्वर्स पे रखे हुए सर्वर्स, क्लाउड कंप्यूटर्स और ये सब कर सकते हो आप।
तो यहां पर काम सिर्फ कंट्रोल करने का है और कंट्रोल एक वीक से वीक कंप्यूटर भी कर सकता है। इवन आप एक रास्पबेरी पाई से भी अगर बड़े से बड़े डेटा सेंटर को उसको कंट्रोल कर सकते हो, ऐसा हो सकता है, क्योंकि जो कंप्यूटिंग हो रही है, जो प्रोसेसिंग हो रही है, वो आपके एंड में नहीं हो रही है, आप सिर्फ कंट्रोल कर रहे हैं। जो प्रोसेसिंग हो रही है वो क्लाउड पर हो रही है। तो जी हाँ, यहां पर जो EDITH है वो भी कुछ एक बहुत वीक कंप्यूटर है जिसमें ऑगमेंटेड रियलिटी है, ऑगमेंटेड रियलिटी, और वो सिर्फ एक कंट्रोलर है, वो सिर्फ कंट्रोल करता है। जो प्रोसेसिंग हो रही है वो स्टार्क इंडस्ट्रीज के सर्वर्स पर हो रही है। आपको पता होगा टोनी स्टार्क एक अरबपति खरबपति है, उसके पास पावरफुल से पावरफुल कंप्यूटर है उस मूवी सीरीज में। उसके पास एक ऐसी बिल्डिंग भी है जो साफ ऊर्जा से, मतलब बिना आउटर सप्लाई के महीनों तक चल सकती है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो टोनी स्टार्क के पास पावरफुल सर्वर्स और कंप्यूटर्स की कोई कमी नहीं है। तो उसको क्या EDITH एक चश्मे से, एक छोटे कंप्यूटर से जिसमें ऑगमेंटेड रियलिटी कंट्रोल किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। अगर जिस हिसाब से वहां दिखाया ऐसा किया जा सकता है। इवन हम भी इसका एक प्रोटोटाइप बना सकते हैं। कुछ यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने EDITH का प्रोटोटाइप बनाया है। हालांकि इतनी बड़ी बड़ी चीजें तो वो नहीं कर पाएगा क्योंकि किलर ड्रोन हम पोजेस नहीं करते, हम लोग टोनी स्टार्क नहीं है, ना ही हम कोई बहुत बड़े उद्योगपति हैं, ना ही हमारा कोई स्पेस रिसर्च चल रहा है, ना ही हम इलन मस्क हैं जिसके पास स्पेस प्रोग्राम के रॉकेट्स वगैरह हैं। कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि इलन मस्क ही आयरन मैन है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, टेक पीपल का एक एपिसोड था इलन मस्क के बारे में, मैं बता दूँ, आप देख लो, आपको पता चल जाएगा। तो हाँ, EDITH जैसी चीज़ हो सकती है, लेकिन उसके साथ जुड़ी हुई जो टेक्नोलॉजी है, किलर ड्रोन, सैटेलाइट्स, अब देखो पुलिस रिकॉर्ड्स, क्रिमिनल रिकॉर्ड्स, ये सारी चीज़ें एक्सेस जो हो रही हैं उसको एक्सेस करना इतना आसान नहीं है। और अगर पुलिस को पता चलता है कि कोई सिविलियन या कोई भी ऐसा इंसान एक चश्मे से हमारे क्रिमिनल रिकॉर्ड्स, टेररिस्ट रिकॉर्ड या जितनी भी डेटाबेस है या किसी के बारे में भी कोई निजी जानकारी है, मेडिकल रिकॉर्ड है, कोई निकाल रहा है, तो भाई उसको वो बैकडोर को या जो भी कोई प्रॉब्लम है उसे फिक्स कर देंगे और आपको जेल में डाल देंगे। समझे आप मेरी बात? तो आप इजीली इतना, जब तक आप कोई बहुत बड़ी अथॉरिटी नहीं हो, आप सेना अध्यक्ष नहीं हो, पुलिस अध्यक्ष नहीं हो, आपके पास प्रॉपर कोर्ट के, अगेन वही बात आ जाती है। लेकिन टेक्नोलॉजी के हिसाब से ऐसा पॉसिबल है। आप एक चश्मे से, आप एक छोटे से छोटे कंप्यूटर से बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर्स को कंट्रोल कर सकते हो। और सेम चीज से आप अपने फोन में भी GTA 5 खेल सकते हो। अब बोलोगे सागर भाई आप ये EDITH से उठ के GTA 5 में कहां आ गए? सेम वही चीज हो रही है। आपका स्मार्टफोन का प्रोसेसर इस लायक नहीं है कि वो GTA 5 की हाई एंड ग्राफिक्स को प्रोसेस कर सके, लेकिन आपका फोन इस लायक है कि अगर वो गेम कहीं और प्ले हो रहा है तो उसे कंट्रोल कर सके। समझे आप मेरी बात? <laughs> तो वीक से वीक कंप्यूटर, इवन रास्पबेरी पाई और बहुत ही वीक से वीक मोबाइल फोन से भी आप बड़े-बड़े सर्वर्स को कंट्रोल कर सकते हैं और उनकी सर्विसेज का फायदा मतलब उठा सकते हैं, इवन कमांड भी दे सकते हैं।
तो जी हाँ, EDITH Possible है, लेकिन ऐसा कोई चश्मा अभी है नहीं। वॉइस रिकॉग्निशन और ये सारी चीज़ें अभी भी उस स्टेज पर नहीं है जो ऐसा कर लें। अब मान के चलो ऐसा हो गया और हमारी वॉइस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी इतनी सही नहीं है। गूगल असिस्टेंट में भी हम कभी-कभी कुछ बोलते हैं तो वो कभी-कभी कुछ और समझ लेता है। तो क्रिटिकल चीज़ों के लिए, मेडिकल के लिए या वॉर के लिए इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल नहीं किया जाता, जा सकता। इवन मूवी में भी ये दिखाया जाता है कि क्या ये टारगेट है, हाँ हाँ वो टारगेट है, जबकि उसको सिर्फ उस इंसान के फ़ोन से फ़ोटो डिलीट करना था और वो उसको टारगेट समझ के उस पर गोली चलाने लगा रहा। आपने मूवी देखी होगी स्पाइडरमैन की जिसमें EDITH दिखाया गया है। तो, तो इस टेक्नो-, ये टेक्नोलॉजी अभी भी बहुत स्टार्टिंग स्टेज पर है। ऐसा हो सकता है, लेकिन वॉइस रिकॉग्निशन और इसको इसमें कंबाइन नहीं किया जा सकता, क्योंकि हो सकता है कि आप कुछ और कमांड दें और सिस्टम कोई और कमांड समझ ले और फिर तबाही हो जाए। हो सकता है वो ड्रोन आप ही को उड़ा दे। तो मैंने आपको बता दिया। देखो भाई, ये तो है इमेजिनरी, साइंस फिक्शन है, लेकिन इससे कि एक नई चीज़ पता चली कि एक बड़े-बड़े कंप्यूटर को एक छोटे कंप्यूटर से कंट्रोल किया जा सकता है। ये कॉन्सेप्ट रियल है, ऐसा हो सकता है। आगे आने वाले वक्त में कोई नहीं जानता कि शायद कोई ऐसी चीज़ बन जाए, कोई ऐसा चश्मा बन जाए जिससे आप आपके घर में रखे एक बहुत बड़े कंप्यूटर को कंट्रोल कर सकें। एक यूट्यूबर जो अपने घर में बैठकर वीडियो एडिट करता है, एक ऑफिस वाला आदमी जो अपने ऑफिस में बैठ के कंप्यूटर पे काम करता है, ऐसा हो सकता है आगे आने वाले वक्त में कि वो चश्मे से ही अपना सारा काम करता रहे। एक यूट्यूबर वीडियो शूट करे और बाहर घूमने निकल जाए और उसके चश्मे पे ही एक लेयर चलती रहे जिससे वो एडोबे प्रीमियर प्रो चलाता रहे और अपने चश्मे से ही अपने नैनों को ऐसे हिला के एडिटिंग करता रहे। गेस्चर कंट्रोल से भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, होलोग्राफिक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। पॉसिबिलिटीज एंडलेस है। दिमाग को खुलिया, खुला रखिए, मूवीज देखिए और साइंस फिक्शन से मुझे सवाल कीजिए कि सागर भाई क्या ये हो सकता है, क्या ये हो सकता है, क्या आप जानना चाहते हो ऐसी वीडियोस के बारे में? वोट करो, मुझे बताओ, तो मैं फिर ऐसी वीडियोस लेकर आऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हो, इथिकल हैकर बनना चाहते हो, इथिकल हैकिंग भी एक पावर है, मैं आपको बता दूं। इथिकल हैकिंग अगर आपको आती है तो आप एक नॉर्मल इंसान से थोड़ा ऊपर उठ जाते हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया में, क्योंकि आप वो जानते हैं जो ज़्यादातर लोग नहीं जानते, तो वो आपको एक सुपर ह्यूमन बना देती है। क्या आप एक सुपर ह्यूमन बनना चाहते हो? अगर हाँ तो डिस्क्रिप्शन चेक करो। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो बहुत आसान भाषा में हिंदी लैंग्वेज में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। कोई भी सीख सकता है, सिर्फ टू नाइनटी नाइन रुपीज़ में। डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को प्रेस करें, ऐसी वीडियोस आती रहेंगी और आप तक मिलती रहेंगी। मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। इंस्टाग्राम पर मुझे साठ हज़ार फॉलोअर्स हो चुके हैं, थैंक यू सो मच। वहाँ तो ज़रूर फॉलो कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.